Love Infinite channel में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज एक और टॉपिक जो कि आपके लिए ज़रूरी है, आप ही लोगों के सवालों के हिसाब से चुन चुन कर मैं ऑडियो वीडियोस बना रही हूँ। आशा करती हूँ आप सभी को पसंद आ रहे होंगे, समझ आ रहे होंगे और कहीं ना कहीं हेल्पफुल भी होंगे। अगर हैं ऐसा तो थैंक यू सो मच और कमेंट करने के लिए, लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद है। डिसलाइक का तो ऑप्शन ही गायब हो गया है, अब यूट्यूब ने गायब कर दिया है। अदरवाइज़ आप लोग डिसलाइक भी करते हैं तो भी मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। मेरा तो मेरा जो काम है, मेरा जो फ़र्ज़ है, वो मैं निभाती रहूँगी। चलिए आगे बात करते हैं। If your DM insults you, तब क्या होता है? कई बार आप लोग कहते हैं नहीं हमारे डीएम बहुत शांत रहते हैं, चुप रहते हैं, बोलते ही नहीं हैं। देखिए डिवाइन मस्कुलाइन के जो कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, जो सोल वाइज, वो तो कई बार हम बता चुके होते हैं वीडियोस में, ऑडियोज़ में, ठीक है। लेकिन पर्टिकुलर डीएम का एक लेबल ही है एक तरह से, डिवाइन मस्कुलाइन एक लेबल ही है, जैसे डिवाइन फेमिनाइन लेबल है। आप एक लेडी हैं, आपका नाम कुछ और है, आपकी, आप मैरिड हैं, आप अनमैरिड हैं, व्हाटएवर जो भी सिचुएशन है आपकी, तो लेकिन एक और लेबल लग गया, मैं एक डिवाइन फेमिनाइन भी हूँ। इसी तरह से डिवाइन मस्कुलाइन भी एक लेबल ही है। अब एस्ट्रोलॉजिकली बात करी जाए तो डीएम सभी एक ही तरीके के बिहेव नहीं कर सकते हैं, एक ही तरीके से पढ़े लिखे नहीं हो सकते हैं, एक ही तरह से उनमें समझदारी और मैच्योरिटी नहीं हो सकती है और एक ही तरीके से उनके एस्ट्रोलॉजिकल चार्ट्स भी नहीं हो सकते हैं। हर की, हर किसी की कुंडली में कुंडली में दोष होते हैं और उन दोषों के कारण भी, जैसे राहु केतु है, सूर्य बैठा हुआ है कुंडली में, और भी कई बातें हैं, या काल सर्प दोष हो गया। अब काल सर्प दोष में भी कौन सा काल सर्प दोष है वो भी डिपेंड करता है, क्योंकि बारह तरह के काल सर्प दोष हैं, सबके अलग-अलग उनके अपने लक्षण होते हैं जो कि जातक पर बुरे प्रभाव डालते हैं, कुछ काम होने नहीं देते हैं। पर्टिकुलर कौन सा काम, कौन सा काल सर्प दोष नहीं होने देता है, वो आपकी कुंडली को देखकर चेक किया जाता है। और अगर डीएम की आपने करवाई है चेक तो उसमें भी अलग आता है। तो कई डीएम बहुत जेलस फील करते हैं अपनी डिवाइन फेमिनाइन से, बुली करते हैं, इंसल्ट करते हैं, लेग पुलिंग करते हैं। दूसरी तरफ आई लव यू भी बोलते हैं। मतलब आप ये समझ लीजिए, आपको समझ नहीं आता कि ये इंसान है क्या। ऐसे में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है कि ये लगता है इतनी कन्फ्यूजन और प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है डीएम के ऐसे करेक्टरिस्टिक से। ये लगता है यार ये डीएम है कि कौन है। कई बार तो इतना ज़्यादा प्यार उड़ेल उड़ेल के दिखाते हैं, रोते हैं, और कई बार इतना नीचा गिरा देते हैं कि ऐसा लगता है मैं कहाँ और क्यों क्यों इनके आगे खड़ी हूँ और सुन रही हूँ इतना सब कुछ। ये इनके एस्ट्रोलॉजिकल चार्ट के ऊपर डिपेंड करता है। बहुत हाई मांगलिक हैं ये तो भी ऐसा हो जाता है, हर बात पे गुस्सा। और एक और चीज़ प्रैक्टिकली देखी जाए तो चाइल्डहुड वुंड्स इनके होते हैं। मान लीजिए बचपन में इनके माता-पिता का ही इतना लड़ाई झगड़ा रहता था कि ये बच्चे कभी बोल ही नहीं पाए।
बच्चे जब थे, अपनी फीलिंग्स को कभी एक्सप्रेस नहीं कर पाए, कितना ही अच्छा स्कूल में परफॉर्मेंस रहा, घर में आके वही लड़ाई झगड़ा देखना पड़े तो बच्चा तो अपनी परफॉर्मेंस को भूल ही जाएगा ना, उसको खुशी और गम में कैसे रिएक्ट करना है उसे पता ही नहीं चलेगा। इसीलिए इस तरह की अगर बहुत सारी नेगेटिव बातें डिवाइन मस्कुलाइन के साथ होती हैं, फिजिकल, मेंटल, सेक्सुअल अब्यूज़ भी अगर उनके साथ होता है बचपन में, तो इसका असर दिमाग पर अवश्य पड़ता है। और एस्ट्रोलॉजिकल डिफरेंस मैंने बता ही दिया है। तो इस वजह से अगर आपका डिवाइन मस्कुलाइन बहुत ज़्यादा इस तरह के हैं कि आपको लगता है कि नहीं ये तो Karmic है, नो ये नार्सिसिस्ट है, ये Karmic है, मैं इसके साथ नहीं रह सकती, तो एक बार फिर से ध्यान से देखें डीएम का सोल कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होता है। वो बार-बार आपके पास रोते हैं, आते हैं। हाँ, एक बात और क्लियर कर देती हूँ, क्योंकि रोना, आई लव यू कहना एंड then फिर आई हेट यू की भी स्टेज आती है डिवाइन मस्कुलाइन की। एक चीज़ और, और क्लियर कर देती हूँ कि अगर ऐसे डिवाइन मस्कुलाइन आपके पास हैं जिन्हें आप डिवाइन मस्कुलाइन समझते हैं कि वो आप, आपसे ढेर सारा पैसा लेते हैं हर बात पे, मुझे इसकी ज़रूरत है, मुझे उसकी ज़रूरत है, अ, मेरे पास जॉब नहीं है, मेरे पास कम पैसा है, चाहे वो गवर्नमेंट जॉब में भी हों तो भी आपसे पैसे लेते हैं, आपके ही बैंक में सेंध मारते हैं। मतलब आपने उनको इतनी छूट दे दी कि आप कह रहे हैं कि ठीक है मेरे बैंक से निकाल लेना, आ, किसी भी तरीके से मैंने इजाज़त दे दी है, जितना चाहिए ले लेना। और आपको ये विश्वास होता है कि ज़्यादा तो क्या लेंगे, और कभी ज़्यादा ही लेने लग गए, बार-बार लेने लग गए, तो आपने उनकी आदत बिगाड़ दी। तो ज़रूरी नहीं है कि वो डिवाइन मस्कुलाइन ही हो। तो मैं ये बताने जा रही हूँ कि डिवाइन मस्कुलाइन लूट खसोट चीटिंग ये वाले काम नहीं करते हैं। हाँ, उनके अंदर ये जेलेसी, बुलिंग और इंसल्ट करने की, लेग पुलिंग करने की, नीचा दिखाने की आदत हो सकती है एस्ट्रोलॉजिकली, लेकिन ये जो, अ, गलत कर्म है जिसे चोरी कहना कह सकते हैं, अ, चीटिंग करना, बिट्रायल करना कह सकते हैं, पैसे निकाल लिए भाग गए, ये वाला काम डिवाइन मस्कुलाइन बिल्कुल नहीं करते। फिर डिवाइनिटी कहाँ गई, है ना? तो वो ये काम नहीं करते हैं। अगर आपके साथ इस तरह की चीटिंग हुई है, किसी पर्सन ने की है, आपके बॉयफ्रेंड है, हस्बैंड है, व्हाटएवर, जिनको भी आप डिवाइन मस्कुलाइन का दर्जा आप दे रहे थे, तो एक बार astrologically twin flame confirmation ज़रूर करवा लें। ऐसे धोखे में ना रहें, क्योंकि बहुत सारे सिम्टम्स हर लव अफेयर में या, अम, लव मैरिज में या मैरिज में या किसी भी रिलेशनशिप में हो सकते हैं। ऑन ऑफ की सिचुएशन, गुस्सा होना, नाराज़गी होना, फिर रूठना मनाना, ये वाले काम तो हर किसी रिलेशनशिप में होते हैं।
तो ये ना समझें कि आप भी ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं। और अगर ऐसा लग रहा है और कई जगह कई बार आपको ऐसे इंसान के साथ रहने पर डर लग रहा है, फिर ये आपके डीएम नहीं हो सकते हैं। डर नहीं लगता है डिवाइन फेमिनाइन को, डर नहीं लगता है, गुस्सा आता है, एंग्जाइटी आती है, मारने का मन करता है, लेकिन उनके साथ रहने पर डर नहीं लगता है। डर लगता है नार्सिसिस्ट, जो वाकई नार्सिसिस्ट होते हैं। कई बार हम किसी को यूं भी नाम ले लेते हैं, लेकिन असल में देखिए ये भी सब लेबल्स ही हैं। अगर सुधारना चाहे इंसान ना अपने आप को तो वो भी सुधार सकता है। नार्सिसिस्ट इंसान भी अपने आप को सुधारना चाहे तो, लेकिन समझना तो चाहे, समझे तो सही मेरे अंदर ये एक इनएबिलिटी है, लेकिन ये समझ नहीं आती है। इसलिए दूसरे लोग यानी कि हम लोग जो नार्सिसिस्ट नहीं हैं वो उनको नार्सिसिस्ट नाम दे देते हैं। हाँ, तो मैं ये कह रही थी, अगर वो नार्सिसिस्ट हैं, Karmic हैं और क्रिमिनल टाइप की एक्टिविटी में हैं, तो ऐसे लोगों से डर लग सकता है, तो ऐसे लोग डिवाइन मस्कुलाइन एनर्जी में नहीं हो सकते। एक बार चेक ज़रूर करवा लीजिएगा। आगे मैं बात करती हूँ, लंबी हो गई वीडियो। अगर इस तरह से आपको INSULT मिल रहा है डीएम से, तो जस्ट स्टे काम। उस समय ढेर सारी डीप ब्रेथ्स लें, गहरी सांसें लें, and don't react and respond that time. ना रिएक्ट करना है, ना आईबॉल्स अपनी इधर उधर घुमानी है, ना आईब्रोज घुमानी है, ना मुंह टेढ़ा मेढ़ा करना है, किसी भी तरह का रिएक्ट नहीं करना है, किसी भी तरह का रिस्पॉन्ड पाँच दस मिनट बाद भी नहीं करना है, बर्तन नहीं पटकने, कुछ नहीं करना है, पैर नहीं पटकना है। Just stay calm. It's very difficult but not impossible. Number two, क्या करना है जब डीएम आपके INSULT करें तो बाद में एक्सप्रेस करें कि how you exactly feel, कि जब आप मुझे इस तरह से गलत बोल रहे थे या नीचा दिखा रहे थे तो मैंने क्या फील किया। बड़े हम्बली उनको बाद में या नेक्स्ट डे बताइएगा। नंबर थ्री, सिंपली इग्नोर करें जब वो आपको INSULT कर रहे हों, मीन्स नॉट रिस्पॉन्डिंग। अगर आप टॉपिक को चेंज कर सकें, इतना आपके अंदर आर्ट है तो आप टॉपिक चेंज कर सकते हैं, पर वो आपको वापस वहीं घुमा के ले आएंगे, इसलिए बेकार की कोशिश भी ना करें। या एक चीज़ अच्छी कर सकते हैं आप जो नहीं सह पा रहे और नहीं रोक पा रहे अपने आप को रिएक्ट एंड रिस्पॉन्ड करने से, then just walk away from the place, just walk away, उठ जाइए। इतना गंदा गलत सुनने की आप डिज़र्व नहीं करते हैं, ये सोचिए। नंबर फोर, यूज़ ह्यूमर। अगर वो आपको जोक मारते हैं, कुछ भी आप पर गलत कमेंट करके और आपको जोक के रूप में आपको बोलते हैं, तो आप भी जोक के रूप में बोलिए, उसके लिए बहुत गुस्सा होने की ज़रूरत नहीं है। Don't raise your voice while joking.
लेकिन बड़ा मुश्किल है, मैंने इन सब चीज़ों पर अप्लाई किया है अपने ऊपर, लेकिन वॉइस रेज हो ही जाती थी। <laughs> तो फिर भी अपने आप को संभालिए, अपने इमोशंस को संभालिए। वॉइस रेज हो रही है तो संभालें, रोना आ रहा है तो संभालें। लगातार प्रैक्टिस में मैं भी हूँ और मैं चाहती हूँ आप भी आज से ही लगातार एक अपने लिए अच्छी प्रैक्टिस ज़रूर शुरू करें। नंबर फाइव जल्दी से बता देती हूँ, वो ये है कि indulge in self care, make distance and have a smile. Smile करते हुए तो बहुत अच्छे लगते हैं आप, हम्म, आई नो। तो स्माइल करते रहिए, डिस्टेंस क्रिएट करके रखें उनके साथ जब वो आपको INSULT कर रहे हों, ठीक है। तो ध्यान रखें अपना, अपने इमोशंस का, रिस्पॉन्स एंड रिस्पॉन्ड में अंतर समझें। और बेसिकली जब बहुत ज़्यादा वहाँ से तीर की वर्षा हो रही होती है ना, डीएम के तीर चलाने की आदत होती है ना, तो वो तीर के आगे खड़े होने की ज़रूरत नहीं है। जस्ट अपने आप को सरेंडर कर दें भगवान के उसमें, थोड़ी देर गहरी सांस लें और रिएक्ट एंड रिस्पॉन्ड करना बंद करें। अदरवाइज़ उस जगह से उठ के ही चले जाएं, ये कर सकते हैं। अदरवाइज़ आपके ऊपर ही सब कुछ सारे तीर लग जाएंगे, फिर आप कहेंगे कि उन्होंने ये कह दिया वो कह दिया। नेक्स्ट डे तो वो ये कहेंगे कि मेरे कहने का ऐसा मतलब ही नहीं था। तो फिर क्या करेंगे आप? आपने तो सारा दिन वेस्ट कर दिया, उन्होंने कह के पल्ला झाड़ लेना है। इसलिए ध्यान रखें अपना, अपने इमोशंस का, माइंड बॉडी एंड सोल का। बहुत टफ जर्नी है, पेनफुल जर्नी है, लेकिन एक इतनी भी इम्पॉसिबल नहीं है कि रीयूनियन ना हो पाए या रीयूनियन हो या ना हो, अपने आप को ट्रांसफॉर्म ना कर पाए आप। क्या आपके अंदर इतना कंट्रोल नहीं है? है ना? तो फिर लग जाइए अपने काम पर। Thank you so much and wish you all the best. Bye bye.